यहाँ पर हम Ducol Organics and Colours Limited company के ipo की कंप्लीट एनालिसिस करेंगे, जिसमें हम कंपनी के प्रोडक्ट एंड सर्विसेज, कंपनी के फाइनेंशियल, ipo डिटेल्स और मेरा क्या ओपिनियन है इस ipo को लेकर, इन सब बातों पर चर्चा करेंगे। मेरा नाम है shubhansh chaurasia. तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए सबसे पहले कंपनी के प्रोडक्ट एंड सर्विसेज के बारे में समझ लेते हैं कि कंपनी किस फील्ड से रिलेटेड है। अब देखिए, देखा जाए तो कंपनी उन्नीस सौ चौरानवे में बनी थी, यानी करीब करीब अट्ठाईस साल पुरानी ये कंपनी है और लगातार काम करती हुई नजर आ रही है। आगे यहाँ पर देखें तो Ducol Organics and Colours Limited offers a range of pigment dispersion for various industry, यानी कि वेरियस इंडस्ट्रीज जो होती हैं उनके लिए यहाँ पर जो पिगमेंट डिस्परेशन होते हैं उनके डिफरेंट टाइप ऑफ रेंज ये प्रोवाइड करने का काम करते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे, they offers the product like paints, inks, textile, detergent, paper, rubber, plastic, colour solution, इस तरीके के जो इक्विपमेंट होते हैं या जो चीज़ें होती हैं वो कंपनी प्रोवाइड करने का काम करती है। आगे यहाँ पर देखें तो they primarily engaged in the business of manufacturing and selling of pigment dispersion, preparation, concentrate, concentrate paste, colourants and यहाँ पर आप देख सकते हैं मास्टर बैचेस। तो ये इस तरीके के प्रोडक्ट ये बनाते हैं। आगे यहाँ पर देखा जाए तो फाइनेंशियल है। कंपनी के फाइनेंशियल को तीन भागों में डिवाइड किया गया है, total assets value, total revenue and profit after tax. और यहाँ पर जो भी वैल्यू आपको दिखेगी वो लाख में दिखेगी, इस बात का आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले बात करें अगर एसेट वैल्यू की, तो मार्च दो हज़ार बीस में एसेट वैल्यू छः हज़ार एक सौ चालीस लाख के आसपास रही थी। वहीं मार्च दो हज़ार इक्कीस में ये सत्तावन सौ दस लाख के आसपास रह गई। वहीं मार्च दो हज़ार बाईस में तिरसठ सौ सैंतालीस लाख के आसपास होती हुई नजर आई। वहीं सितंबर दो हज़ार बाईस तक बात करें तो छः हज़ार पचपन लाख के आसपास ये होती हुई नजर आई। वहीं अगर बात करें टोटल रेवेन्यू की, तो रेवेन्यू मार्च दो हज़ार बीस में सात हज़ार तीन सौ बहत्तर लाख के आसपास रहा। वहीं मार्च दो हज़ार इक्कीस में सात हज़ार आठ सौ पचासी लाख के आसपास ये होता हुआ नजर आया। वहीं मार्च दो हज़ार बाईस में आठ हज़ार आठ सौ तिरानवे लाख का रेवेन्यू कंपनी ने किया। वहीं सितंबर दो हज़ार बाईस यानी मात्र छः महीने में इस साल, इस फाइनेंशियल ईयर के मात्र छः महीने में अड़तालीस सौ चौहत्तर लाख का कंपनी ने रेवेन्यू कर लिया है। अब देखिए बात करें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, तो सात लाख का प्रॉफिट कंपनी ने मार्च दो हज़ार बीस में, मार्च दो हज़ार इक्कीस में दो सौ इक्यासी लाख के आसपास का प्रॉफिट, मार्च दो हज़ार बाईस में चार सौ इक्यानवे लाख का प्रॉफिट, वहीं सितंबर दो हज़ार बाईस में चार सौ सत्रह लाख से ज़्यादा का प्रॉफिट कंपनी ने अभी तक कर लिया है। यानी मात्र छः महीने में चार सौ सत्रह लाख का प्रॉफिट, इसका डबल अगर हम करें तो करीब यहाँ पर 800 लाख का प्रॉफिट कंपनी का होता हुआ नजर आ रहा है। तो कंपनी पिछले तीन चार सालों से अगर देखा जाए तो बढ़िया ग्रोथ करती हुई नजर आ रही है। बात करते हैं ipo डिटेल की, तो ये ipo 9 जनवरी से 11 जनवरी के बीच ओपन होगा। अप्लाई करने के लिए दस रुपये प्रति इक्विटी शेयर इसका फेस वैल्यू रखा गया है। अठहत्तर रुपये में आपको एक शेयर मिलेगा, यानी अठहत्तर रुपये में आपको एक शेयर अलॉट होने वाला है। सोलह सौ शेयर्स एक लॉट में रहेंगे, यानी मिनिमम सोलह सौ शेयर्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। टोटल इशू साइज़ की बात करें तो thirty one point five one crore का ये टोटल इशू होने वाला है और पूरा इशू यहाँ पर फ्रेश इशू के जरिए आएगा, यानी कि सारा पैसा कंपनी के पास जाएगा और कंपनी के अलग अलग कामों में यूज़ किया जाएगा। यहाँ पर टोटल शेयरों की बात करें तो चालीस लाख चालीस हज़ार share market में आएंगे ट्रेड होने के लिए। इशू टाइप की बात करें तो फिक्स प्राइस इशू होगा और लिस्टिंग की बात करें तो N S E S M E में ipo लिस्ट होता हुआ नजर आएगा। रिटेल कैटेगरी के हिस्से की बात करें तो पचास परसेंट का रिजर्वेशन यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब देखिए बात करें ऑब्जेक्ट ऑफ द इशू की, यानी कंपनी अपना ipo क्यों लेकर आ रही है, कंपनी को क्यों पैसों की ज़रूरत है, तो यहाँ पर पहला पॉइंट बताया गया funding working capital requirement of our company and next है जनरल कॉर्पोरेट पर्पस। तो ये दो कारण हैं जिसके कारण कंपनी अपना ipo लाकर मार्केट से पैसा रेज करती हुई नजर आ रही है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करें लॉट साइज़ की, तो रिटेल कैटेगरी में मिनिमम एंड मैक्सिमम एक लॉट अप्लाई कर सकते हैं। सोलह सौ शेयर्स आएंगे और एक लाख चौबीस हज़ार आठ सौ रुपये आपको खर्च करने पड़ेंगे। वहीं मिनिमम अगर एच एन आई कोटा में बात करें तो मिनिमम दो लॉट आपको अप्लाई करना है, बत्तीस सौ शेयर्स आएंगे और यहाँ पर दो लाख उनचास हज़ार छः सौ रुपये आपको खर्च करने पड़ेंगे। बात करते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो ipo आने के पहले प्रमोटर की होल्डिंग seventy nine point four six percent की थी, वहीं ipo आने के बाद ये fifty seven point three eight percent की होती हुई नजर आएगी। अब देखिए ipo के बारे में हम सारी चीज़ें जान ली, कंपनी क्या है, क्या करती है, फाइनेंशियल कैसे हैं, ipo की डिटेल क्या है। बात आती है कि इस ipo में अप्लाई करें या ना करें, तो मैं अपना ओपिनियन भी आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन उसके पहले आपका क्या ओपिनियन है वो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं, जिससे बहुत सारे लोगों को यहाँ पर जो है इससे फ़ायदा मिलता है, उनको थोड़ा समझने में आसानी होती है। अब देखिए बात करें, अगर मेरे अनुसार बात करें तो फाइनेंशियल की बात करें तो देखिए बहुत यूनिक कंपनी नहीं है, बहुत सारी इस तरीके की कंपनी मार्केट में काम करती हुई नजर आ रही है, तो ये बिजनेस यूनिक नहीं है। अगर बात करें फाइनेंशियल की तो फाइनेंशियल देखिए उन्नीस सौ चौरानवे उरानवे में कंपनी बनी है, लेकिन अभी जाके ये ट्रैक पे आती हुई नजर आ रही है। लेकिन निश्चित रूप अभी के फाइनेंशियल की बात करें पिछले चार साल की, तो बढ़िया फाइनेंशियल देखने को मिल रहा है। पहले की अगर हम छोड़ दें तो पिछले चार साल में बढ़िया ग्रोथ कंपनी ने किया है। वहीं अगर बात करें ipo प्राइस की, तो ipo प्राइस भी कुछ ज़्यादा मुझे नहीं लग रहा है, ठीक ठाक प्राइस लग रहा है। तो अगर ओवरऑल कहें तो मेरा मानना है कि लॉन्ग टर्म के व्यू, लॉन्ग टर्म का व्यू यानी कि दो साल या उससे ज़्यादा के लिए आप इस ipo में अप्लाई कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म में लिस्टिंग इनके पर्पज से या फिर शॉर्ट टर्म में मुनाफा कमाने के चक्कर में इस ipo में अप्लाई नहीं करना चाहिए। आपको वैसे भी ऐसे में ipo में लॉन्ग टर्म के लिए ही अप्लाई करना है। अब देखिए ये कंपनी साल दर साल अच्छा ग्रो कर रही है, तो अगर आप दो तीन साल के लिए पैसा लगाते हैं तो आपका पैसा भी यहाँ पर ग्रो होता हुआ नजर आएगा, क्योंकि कंपनी ग्रो कर रही है। तो मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म यानी दो चार साल के लिए आप यहाँ पर पैसा लगा सकते हैं। शॉर्ट टर्म पर या जो छोटे निवेशक या जो कम लॉस से भी डर जाते हैं, ऐसे निवेशक यहाँ पर अप्लाई ना करें। लॉन्ग टर्म के निवेशक यानी जो लॉन्ग टर्म में पैसा लगाते हैं और लॉन्ग टर्म में पैसा लगाने के बाद वहाँ पर पेशेंस जिनके पास होता है और अच्छा खासा अमाउंट इन्वेस्टेड है, यानी रिस्क ले सकते हैं, ऐसे निवेशक यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो मेरा मानना है कि लॉन्ग टर्म के लिए इस ipo में अप्लाई किया जा सकता है। देखिए, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन, अगर आप कुछ भी करते हैं प्रॉफिट लॉस आपको होता है तो उसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। कुछ भी करने से पहले अपने फाइनेंशियल एक्सपर्ट से ज़रूर बात करें। धन्यवाद।